नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, बिहार में जब से सत्ता परिवर्तन हुआ है तब से लगातार जो राजनीतिक उथल-पुथल है वह देखने के लिए मिल रही है। इसी क्रम में मंगलवार को भी बड़ा उलटफेर देखने के लिए मिला। कुल मिलाकर देखा जाए तो महागठबंधन में हड़कंप मच गया है। जी हां, आपको बता दें कि कांग्रेस के दो विधायक सिद्धार्थ सौरभ और मुरारी गौतम और इन दोनों के अलावा RJD की विधायक संगीता देवी ने अपने अपने पार्टियों का दामन छोड़कर BJP का दामन थाम लिया है, जिसके बाद से जो सियासी पारा है वो पूरी तरह से हाई हो गया है। जैसे ही इन लोगों ने अपना पाला बदला, उसके बाद से एक के बाद एक जो राजनीतिक नेताओं की प्रतिक्रियाएं हैं वे सामने आने शुरू हो गए हैं। इस बीच आपको बता दें कि बिहार विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है। वहीं सत्र शुरुआत होने से पहले RJD के विधायक भाई वीरेंद्र और कांग्रेस के नेता शकील अहमद ने इस पूरे प्रक्रम को लेकर के अपनी प्रतिक्रिया दी। आपको बता दें कि भाई वीरेंद्र का साफ तौर पे यह कहना था कि BJP अच्छा नहीं कर रही है, उसे जरूर ही पछताना पड़ेगा। तो वहीं दूसरी तरफ शकील अहमद ने यह कह दिया है कि विधानसभा अध्यक्ष से वे मांग करेंगे कि तीनों विधायकों की जो सदस्यता है उसे खत्म कर दी जाए। क्या कुछ कह रहे हैं भाई वीरेंद्र और शकील अहमद, आप पहले वो सुन लीजिए।
विधायकों को अब तक तोड़ लिया गया है।
मैं देख रहा हूँ, मैं तो कल सेकंड हाफ में निकल गया था, जानकारी मिली है और आप लोगों के माध्यम से ही हमें जानकारी मिली है, बाद में फ़ोन आया कहीं से। तो ये गलत राजनीति की परंपरा शुरुआत हुई है बिहार में, जबकि बिहार में इस तरह की बातें नहीं हुआ करती थी। और जो लोग भी इस तरह का काम कर रहे हैं, आने वाले दिनों में उनको पछताना पड़ेगा कि इस तरह का हॉर्स ट्रेडिंग करके और लोगों को एक दूसरे से दल से दल बदल कराना, ये नियम संगत नहीं है। कानून भी बना हुआ है, लेकिन किसी पार्टी के अध्यक्ष होते हैं तो उनके मन में बात आती है कि अब इस पर कोई कार्रवाई नहीं करना है। इसलिए राजनीति का बहुत बड़ा खेल हो रहा है और BJP इस खेल में सबसे आगे चल रही है। और BJP को ये सोचना चाहिए कि देश में स्थिरता रहेगी, राजनीति अच्छी रहेगी तो कल उनका भी चलेगा। लेकिन आज वो दूसरे दल को तोड़ रहे हैं, कल उनका दल ही दल तोड़ रहे हैं।
नहीं, भाई वीरेंद्र जी कह रहे हैं JDU वाले कि भाई BJP वाले कि आप विश्वास पैदा करने के लिए जनता के बीच में जा रहे हैं, आपके विधायकों को विधायकों को उन पर विश्वास नहीं है नेता पर, तभी तो छोड़ के जा रहे हैं।
अब सवाल है कुछ कहने के लिए अभी तो कुछ हो रहा है, लेकिन सवाल है विश्वास नहीं होता तो कब का विधायक टूट गया रहता।
अभी तो जैसे तैसे हॉर्स ट्रेडिंग करके लोगों को तोड़ा जा रहा है और जो लोग देख रहे हैं कि आगे हमको टिकट भी मिलेगा तो नहीं जीत पाएंगे, वही लोग अपना कुछ हॉर्स ट्रेडिंग में अपना क्या-क्या होता है आप जानते ही हैं।
लेकिन अगर मान लीजिए आपके विधायक टूट रहे हैं तो क्या उन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए जो लोग इस तरीके से कर रहे हैं?
अब पार्टी इस पर निर्णय करेगी, इस पर पार्टी पर हमको दबाव नहीं बनाना है। पार्टी अपने कार्रवाई करने के लिए क्या करेगी पार्टी जानती है।
नीतीश कैबिनेट का कल एक बड़ा फैसला।
पार्टी ये डिमांड कर रही है विधानसभा अध्यक्ष से कि ये इन लोगों की सदस्यता निष्कासित की जाए। जो कानून है उस कानून के तहत इनको पार्टी से इनको निष्कासित किया जाए सदन से, क्योंकि उन्होंने उल्लंघन किया है उस कानून का।
आप सदस्यता रद्द करने के लिए जाएंगे विधानसभा के पास?
जाहिर सी बात है, जाएंगे ही, बिल्कुल जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे।
जाइएगा। क्या पार्टी उनको निकाल रही है यह अभी तक कोई निर्णय?
एकदम तय है, वो कल ही निकाल दिए गए हैं। और मैं तो आपसे कहूंगा कि छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नए दौर में लिखेंगे मिलकर नई कहानी।
शकील जी, कहा यह जा रहा है कि और भी विधायक है, वो भी अभी
कांग्रेस से कई और विधायक हैं, वो भी टूटने वाले हैं, RJD के भी कई विधायक हैं।
ये कयास आराइयों का बाजार गर्म है। कयास आराइयों पर मैं कोई ऐसी टिप्पणी नहीं देना चाहता जिसका कोई मतलब नहीं बनता। चीज, चीजें, चीजें जब जैसी आएगी उसी तरह के बयानात भी आएंगे।
पहले भी कयास लगाए थे, लेकिन कल देख लिया आप लोगों ने तस्वीरें।
अब गद्दारों की फहरिस्त में लोग खुद को जाना चाहते हैं, जयचंद मीर जाफर की फहरिस्त में कोई खुद को जाना चाहते हैं, प्रलोभन की दुनिया को आबाद रखना चाहते हैं और नैतिकता का कोई सिद्धांत नहीं रहा है। भारतीय जनता पार्टी को नैतिकता का प्रवचन देने वाले लोगों को यह समझना चाहिए, समझना पड़ेगा कि ये उनके ऊपर उल्टा भी पड़ सकता है।
क्या पार्टी समीक्षा करेगी?
पार्टी से निष्कासित किया गया है दोनों विधायकों को।
समीक्षा करेगी इसके ऊपर?
जाहिर सी बात है, वो सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी।
समीक्षा करेगी पार्टी?
आपके सामने, आपके सा, आपके सामने चिट्ठी भी आ जाएगी।
विधानसभा अध्यक्ष, विधानसभा अध्यक्ष
कार्रवाई तय है,
समीक्षा होगी क्या सर?
के सामने याचिका कब डालेंगे आप?
कार्रवाई वो हम डाल देंगे, आपके सामने फिर आएंगे ना, आ करके आप अपनी बात रखेंगे।
ठीक, ठीक, ओके, ओके, ठीक।
तो आपने उनके बयानों को सुना। आपको बता दें कि इन दोनों के अलावे मंत्री श्रवण कुमार ने भी इस पूरे प्रकरण को लेकर के अपनी प्रतिक्रिया दी है। आपको बता दें कि मंत्री श्रवण कुमार ने साफ तौर पे कहा है कि जो खेल होना था वह हो चुका है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि राजनीति में बहुत सारी संभावनाएं होती है और आगे भी बहुत कुछ देखने के लिए मिल सकता है। क्या कुछ कह रहे हैं मंत्री श्रवण कुमार, आप वो भी सुन लीजिए।
समय में उनके भी विधायक टूटेंगे।
आप लोग हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हैं, सीधा आरोप है आप लोगों का।
आरोप तो लगाए जा सकते हैं, उनको कौन रोक सकता है? लेकिन पहले जो शुरुआत आपने किया कि खेला होगा बिहार में, अब उनके विधायक खेल रहे हैं और वो खेला दूसरे जगह कर रहे हैं। तो पहले तो जो संवैधानिक पद पर बैठा है, नेता विपक्ष की भूमिका अदा कर रहा है, अगर उसके जबान से इस तरह का बात निकलता हो कि खेला होगा, तो खेला में खुद वो फंसे हैं, इसका जवाब तो वही ना दे सकते हैं कि किस तरह से खेला वो करना चाहते थे, आखिर किस तरह से खेला में वह सफल रहे, इसका जवाब अच्छा से वही दे सकते हैं जो खेला करना चाहते
और लोग कितने लोग हैं?
और भी कुछ विधायक
हैं।
और कितने खिलाड़ी हैं उधर के जिधर आने वाले हैं?
और भी कुछ विधायक है वो।
राजनीति संभावना का खेल है, कब क्या होगा किसी को मालूम नहीं है। देखते रहिए, इंतज़ार करते रहिए, इंतज़ार में जो मज़ा है वो दूसरा किसी चीज़ में ऐसा मज़ा नहीं है।
लेकिन अभी और खेला बाकी है।
वो तो रोज़ हो रहा है। जो खेला करने वाले लोग थे वो खे पूरी तरह से खेला में फंस चुके हैं। अभी कौन तो यात्रा निकाल रहे हैं, विश्वास यात्रा। विश्वास तो वो जनता का जीतता है जिसके लिए हमको भेजा है। हमको भेजा है सदन में ज्वलन सवाल को उठाने के लिए, विपक्ष की भूमिका अदा करने के लिए। तब विपक्ष की भूमिका अदा नहीं कर रहे हैं और वो घूम रहे हैं नगरी नगरी द्वारे द्वारे। तो नगरी नगरी द्वारे द्वारे घूमने के लिए आपको जनता ने आप पर भरोसा नहीं किया था, आप पर भरोसा किया था कि जब सदन चलेगा तो राज्य के महत्वपूर्ण सवालों के, जनता के हित की रक्षा के लिए सदन में खड़ा होंगे। तो ये सदन से भाग खड़ा होकर के नगरी नगरी द्वारे द्वारे घूम रहे हैं, उससे क्या लाभ उनको मिलने वाला
अच्छा सर
सर छह लोग हो गए हैं, टीम कब पूरी होगी?
है? अब तो खिलाड़ी और टीम के जो नायक हैं और वो क्या बोलते हैं उनको, रेफरी से पूछिएगा तो पता चल जाएगा कि बने पूरा टीम कब बनेगा।
ये खेल का रेफरी कौन है सर?
अब खेल के रेफरी तो आप लोगों से छिपा हुआ है। खेल के रेफरी आ टीम के कप्तान कौन कौन है सब आप लोगों को पता है, धीरे धीरे जानकारी मिल जाएगी।
RJD के जाएँगे BJP के
अच्छा sir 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 एक एक नए
Sir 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 sir.
JDU में।
कल कल कैबिनेट की जो महत्वपूर्ण बैठक हुई उसमें अपराध और
तो दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि लगातार जो सियासी उलटफेर है वो जारी है, एक के बाद एक जो नए नए प्रक्रम है वो देखने के लिए मिल रही है। तो वहीं दूसरी तरफ राजनीतिक नेताओं की ओर से भी जो प्रतिक्रियाएं हैं वे सामने आने जारी है। हालांकि इसके आगे और किस तरह की प्रतिक्रिया सामने आती है, क्या कुछ प्रक्रम होता है, उसे लेकर हम आपको जरूर अपडेट करते रहेंगे। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।